में आपको मालाना ट्रैकिंग और कैंपिंग के बारे में बेहर ज़रूरी चीजे बताऊंगा मालाना जाने के लिए आपको बहर ज़रूरी होंगी और आपके ट्रैकिंग के समय मदद करेगे अगर आपने मेरा लास्ट ब्लॉग देखा हुआ तो मैंने इसमें आपको दिल्ली से कसॉल और कसॉल में चीपेस्ट एकमेडेशन नियर कसॉल आप मैंने आपको दिखाया है और सेकेंड ब्लॉग में मैंने आपको मलाना ट्रेकिंग और मलाना एक्मेडेशन दिखाया है cheapest एक्मेडेशन इन मलाना इस ब्लॉग में मैं आपको full एक review दिनगा कि आपको मलाना ट्रेक करते समय किन-کिन बातों का ध्यान रखना चाहिए और मलाना के बारे में कुछ नई बाते बतलाऊंगा क्योंकि मलाना कुछ रूस चेंज हो चुकी है अगर आप 2017 से पहले आये हूं ज्यादा कैसे स्टेपर रूस चेंज हो चुका है तो इस वीडियो को पूरा देखें अगर ये वीडियो आपको पसंद आये तो नीचे लाइक करें कमेंट करें अगर आपको कुछ भी पूछना हूं मलाना एकमेडेशन और मलाना ट्रेकिंग के बारे में तो आप नीचे कमेंट करें और प्लीज थोड़ा सा से में निकाल के नीचे जो रेड वाला बटन देख रहा है इसको दबाएं और प्लीज मुझे सब्सक्राइब करें कि मैं आपके लिए और भी ऐसे लेटे ट्रैवल बजेट वीडियो द्ला सब्सक्राइब करें तो आपको मैं सीधे मालाना ट्रेक टू पर लेके चलता हूं सो मैं ब्लॉक करने पाया अभी आठ बज रहे हैं और बाहर काफी धूप हो गई है यह कैम था और एक चीज मुझे बस खराब लगा यह तक्या इतना उचा तक्या है मुझे इतने उचे तक्या की आदत नहीं है मैं बिना तक्या के फिर राजबस रहा तो मैं अब बाहर का इन लगा आप को दिखाता हूं तो अ कि ना मैं लुब इस घ्रम निज्टार में वाइस इस थे आपको दिखाता हूं है गाइज और मैं आपको कुछ बाते बत लाओंगा मलाना के बारे में जो आपके ट्रेवल में बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होगी कि अपना पूरा कैस करे करके रखे कि कहीं एटियम है वह कासौल में जरी में तो वह काम नहीं करता एंड जैसे मैंने पहले भी अपने ब्लॉग बताया है कि मलाना में टुरिस्ट बैन हो चुका है बट टुरिस्ट बैन नहीं हुआ यह गलत वर्ड मैंने उस समय बोल दिया थ थिंग इस कि अगर आप 2017 एपरिल से पहले आये होंगे तो मलाना के अंदर में काफी गेस्ट हाउस थे जो की सारा क्लोजड हो चुका है अब मलाना के स्टार्टिंग में एक माउंटेन व्यू गेस्ट हाउस है वो मुझे इतना अच्छा नहीं लगा बट अगर आप पूरा मलाना गाउं पास करोगे तो फिर एंड में एट कैम से और एक गेस्ट हाउस है तो अगर आप आ रहे हैं तो आप कोछिस करिए कि यहां पहले दिन में आ जाए ताकि आप पहले कैम बुक कर ले एंडर धिंग इस डाट कि आप मलाना में कुछ भी टच नहीं कर सकते हैं मैंन अगर आप पहले कर रहते हैं तो उन्होंने हमें रोक दिया कि नहीं आप बहार ही रहो और इसके बाद फिर जो भी हमने समान करी था उसका दूर से फिर उन्होंने पैसा लिया पहले तो ले नहीं रहते पहले करे थे कि अगर आपके पस पीटियो में तो दे दो फिर उसमें बाद में अलग से बाहर में दुकान के पैसे रखवा है और हमारा समान रखा बट टच नहीं करने दिया कुछ भी So it's really strange आज तक हमने ये पढ़ा था वस कि हाँ ऐसा होता है लेकिन आज हमने देखा And fourth thing is कि अगर आप मलाना आ रहें तो आप पहले weather report ले लें क्योंकि बारिस के समय ये प्लेस बहुत ज्यादा रिस्की हो जाता है कल हमारे साथ यह वक्त बारिस हो रहे थी पूरी दिन पूरे रात बारे से और काफी ज्यादा स्लिपरी हो गया था track So mind it कि आप पहले से ही weather चेक कर ले और best time, best season है मलाना आने का April to June बारिस फिर जुलाई से चालू हो जाती है so it's not the best time to come मलाना And fifth and most important thing गरम कपरे अब किसी भी season में आओ April, May, June गरम कपरे अपने साथ हमेशा रखना क्योंकि पहाडो का मौसम कुछ नहीं कहा जा सकता कभी भी ठंड हो जाती है कभी भी गर्मी हो जाती है अब हम यहां से जरी जाएंगे और जरी से फिर डिसाइड करेंगे डली जाना है या फिर पारवती वैली की किसी इमालन में जाना है अगर हम आगे कंटिन्यू करते हैं तो आपके लिए एक और ब्लॉग होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें और आपको कुछ भी पूछना हो कुछ भी ट्रैवल ट्रैक और चिलिंग के रिलेटेड कुछ भी पूछना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें या सो मिलते हैं अब